अध्याय छः, श्लोक पाँच, भगवत गीता। उद्धरे आत्म आत्मानं नात्मानम् अवसाध्ययेत्। आत्मेव यात्मनो बन्धुर् आत्मेव रिपुरात्मनः। अनुवाद। मनुष्य को अपने मन की शक्ति द्वारा अपना उद्धार करना चाहिए, न कि अपना पतन, क्योंकि मनुष्य स्वयं ही अपना मित्र है तथा स्वयं ही अपना शत्रु है। व्याख्या। मनुष्य अपने भाग का निर्माता स्वयं है, अपने भाग्य का संचालन करता स्वयं है। जो खुद की मदद करते हैं उनकी परमात्मा भी मदद करते हैं। आप स्वयं ही अपने एकमात्र मित्र हैं, आप स्वयं ही अपने एकमात्र शत्रु हैं। आपका इस स्व के अतिरिक्त ना तो कोई शत्रु है और ना ही आपका कोई मित्र है। सभी शास्त्र यही कहते हैं, सभी गुरु यही सिखाते हैं। योगेश्वर श्री कृष्ण अर्जुन को सबसे बड़ा सबक सिखा रहे हैं। आश्चर्य है, इस सबक को सीखने में मनुष्य को कई जन्म लग जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे मनुष्य एक क्षण के लिए ऐसा करने में सफल हो जाते हैं, किंतु अगले ही क्षण पुरानी लहर वापस आ जाती है। मनुष्य फिर से सहारा खोजने लगता है सहायता पाने के लिए। शास्त्र और गुरु केवल मार्ग दिखाते हैं, वे अंतिम गंतव्य नहीं है तथा यह चयन किसी दूसरे का नहीं बल्कि मनुष्य का होता है, उसे उस रास्ते पर चलना है या नहीं। आपने वह भजन तो सुना होगा, हमको मन की शक्ति देना मन विजय करे, दूसरों की जैसे पहले खुद को जय करे। इस भजन की तरह भगवत गीता का यह श्लोक योगेश्वर श्री कृष्ण का आवाहन है मानव जाति को कि वे अपने मन की शक्ति द्वारा अपना उद्धार करें, न कि अपना पतन।